हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। अभी सुबह का टाइम है तो यहाँ पे दरअसल आप सबसे मैंने अभी बताया नहीं है कि हम लोग ये ये जो रूम है, एक रूम का जिसमें हम लोग इतने परेशानी करके छोटे से जगह में रहते हैं तो उस रूम को हमें अभी चेंज करना है। मैंने कहा था आप सभी लोग मेरे लिए प्रे करना कि मेरा दूसरा रूम जल्दी से हो जाए। तो यहाँ पे शायद आप लोगों ने प्रे किया होगा मेरे लिए तो वो होने वाला है। दरअसल ये भी है कि अभी हम, अब हमारा एक रूम से काम नहीं चलने वाला है, इसलिए मतलब ये चेंज हो रहा है रूम। तो हम जल्दी आप लोगों को अपना रूम दिखाने वाले हैं। फ़िलहाल ये बक्सा ये सब जो देख रहे हैं ट्रंक, ये खाली हो चुका है और बड़ा वाला सामान नहीं गया है, छोटा-छोटा सामान चला गया है। उस रूम में पहुंचा के आ गए हैं मेरे हस्बैंड। तो यहाँ पे मैंने एक बैग निकाले हैं और उसमें अभी मैं अपना करूँगी सामान पैकिंग, जो कि बहुत सारा सामान तो चला गया है, लेकिन छोटे-छोटे जो मे-, मेकअप वाले सामान होते हैं ना वो और चूड़ी ये सब, तो वो फूटने का डर रहता है, इसलिए मैं उसको ना अच्छे से करके बैग में समेटने वाली हूँ। पता नहीं क्यों मैं लगातार अगर बोलती हूँ ना तो थक जाती हूँ। अक्सर मैंने वीडियो रिकॉर्ड मतलब बोलते समय मैं देखा है मैंने कि मैं थक जा रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने सारे चूड़ी लहठी ये सब सबको निकाल के बाहर रखे हैं और बैग में भी समेट लिए हैं जितने चूड़ी लहठी ये सब थे, फूटने वाला सामान जितना था ना उन सबको बैग में रखे हैं। अब अब छोटे-छोटे सामान रखने हैं। तो यहाँ पे मेरा नौ बजे वाला खाली पेट वाला दवाई खाना है तो उसको खा रही हूँ, क्योंकि नौ बजे इसलिए खाती हूँ मैं, सुबह में छः बजे थायराइड की दवाई खाती हूँ, उसके बाद दो तीन घंटा कुछ खाना नहीं रहता है, तो नौ बजे मैं फिर खाली पेट वाला खाना खाऊंगी और उसके बाद थोड़ी देर बाद कुछ खा के फिर खाना खा के वाला दवाई खाऊंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक जो बैग लिया हुआ था उसमें छोटे-छोटे जितने भी सामान यानी तेल, क्रीम, पाउडर, जो जो चीज़ सारा कुछ जो था उन सभी को सीधा सीधा करके रख देते हैं, जिससे कि होता क्या है ना, अगर आप सीधा करके ना रखोगे और ये जाना है, इसको लेके जाना है, तो प-, ऐसे रूम तो पास में ही लिया हुआ है हमने, हम जहाँ पे अभी रह रहे हैं बस सात पाँच सात मिनट की दूरी पे ये जो दूसरा रूम लिया हुआ है हमने, रेंट पे ही लिया हुआ है। बस आप लोग, मैंने कहा था और वो बात पूरी हो गई कि <laughs> मेरे लिए प्रे करना दूसरा रूम के लिए <clears throat> और वो पूरी हो गई। अब वैसे ही आप लोग जल्दी से मेरे लिए प्रे करो कि मेरा एक ना खुद का अपना घर हो, ज़मीन, पहले तो हमने प्लॉट लेना है, बस वो किसी तरीके से मैं प्ला-, प्लॉट ले लूँ तब जाके हमारा घर बनेगा। तो वो सपना तो शायद इतना आसान नहीं है पूरा करना, क्योंकि बहुत महंगी ज़मीन है यहाँ पे और उसके बाद घर बनाना <laughs> इतना आसान नहीं है। तो यहाँ पे मैंने भिंडी लिए हुए थे अभी नाश्ता बना रही हूँ तो भिंडी काट के यहाँ पे रख लिए हैं। और अब दिखाती हूँ, ये साबुन है, मेरा डव साबुन मैं लगाती हूँ। और ये देखो भी इतना महँगा साबुन है, ये चूहा ना लेके बाथरूम से चू, चूहा लेके ना इसको रूम में गोदरेज के नीचे, अलमारी के नीचे इसको एकदम गंदा सा करके साबुन को छोड़ा हुआ है चूहे ने। तो उसको नहीं मेरे हस्बैंड ने निकाले हैं, झाड़ू लगा रहे थे तो वो उनको मिला था तो वही निकाल के रख दिए हैं। तो कल मैं बिना साबुन के नहाई थी। तो यहाँ पे ना अभी मैं पी रही हूँ सत्तू। सत्तू जो बिहार में बड़ा फेमस हो है, लिट्टी चोखा लिट्टी चोखा वाला ना, लिट्टी में जो सत्तू भर भरा जाता है ना, वो सत्तू ना पिया भी जाता है पानी में घोल के और उसको आटा की तरह गूंद करके खाया भी जाता है। बहुत तरीके से चने का सत्तू का इस्तेमाल किया जाता है। तो अभी मैं इसको चना का सत्तू है ये, इसको पीऊँगी और पीने के बाद जो मेरा खाना खाने के बाद का जो दवाई है वो खा खा मतलब दवाई को खाऊँगी, क्योंकि खा अभी कुछ खाने के लिए रहता नहीं है और फिर दिक्कत हो जाती है फिर। तो ये सब काम तो हो गया है मेरा। अभी मैं बहुत देर के बाद मिल रही है, ये लगभग एक बजे का टाइम है। मैं खाना पीना सुबह का नाश्ता सब कर ली थी और अच्छे से। उसके बाद ये ना मैं बना रही हूँ दाल पिट्ठी। आप लोग को पता है या नहीं पता है, यूपी बिहार में तो दाल पिट्ठी बनता ही बनता है। और ये मैंने लिए हैं दाल और इसको धो लिए हैं। दाल को धो करके इसमें डाल रही हूँ पानी। पहले हमें अरहर की दाल यानी तुअर की दाल है ये, जैसे सिंपल दाल बनाती है ना, बहुत अच्छा लगता है खाने में। अगर आप लोग बनाना चाहते हो तो ज़रूर बना के खा सकते हो। तो ये मैं अभी प्रोसेस बता रही हूँ। मैंने तुअर की दाल ली है और इसको धो करके और इसको इसमें पानी डाल दी, जैसे नॉर्मल दाल जो बनाते हैं हम वैसा दाल हमने बनाया है। इसमें हल्दी और नमक डाल देंगे जितना दाल में ज़रूरत है, थोड़ा सा ज़्यादा देंगे क्योंकि मैं बाद में बताऊंगी क्यों। अभी मैंने दाल को पकने के लिए छोड़ दिया है और ये लिए मैंने दाल, दाल तो चढ़ गया, अब बनाएंगे पिट्ठी। तो दाल पिट्ठी हो गया। तो पिट्ठी बनाने के लिए ये आटा सान के रखा हुआ था, आटा गूंद करके। तो इसको एक बड़ा सा रोटी हमने बना लेना है, बहुत मोटा भी नहीं बनाना है और बहुत पतला भी नहीं करना है, नॉर्मल सा रोटी जैसे बनाते हैं वैसा रखना है। तो यहाँ पे एक ग्लास लिया है मैंने और उससे छोटी-छोटी पूड़ी जैसा कट कर लेंगे। कट करने से होगा क्या, क्योंकि इसे अभी ऐसे ना चाहो तो बहुत लोग पूड़ी भी बनाते हैं, कचौड़ी जो बनाते हैं ना काट करके ऐसे ही बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने ना छोटी-छोटी पूड़ियाँ कट कर ली हैं और इसको ऐसे रखेंगे और इसको ढेर सारा पूड़ी बना लेते हैं पहले, फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसको करना क्या है।
तो यहाँ पे मैंने सारे पूड़ियों को बना लिए हैं कट करके। और ये देखिए छोटी सी प्यारी सी, हम इसको इस तरीके से चार वाला, <clears throat> चार कोना वाला डिज़ाइन ये करके फूल की तरह, ये देख सकते कितना सुंदर लग रहा है ना। इसे ऐसे ही करके सभी को बना के रख लिया है मैंने, देख सकते हैं ये बहुत सुंदर भी लग रहा है एकदम देखने में। और ये ऐसे के ऐसे ही रह जाता है पकने के बाद भी। तो दाल हमारा पक गया है, चार पाँच सीटी लगा लेना है। और उसके बाद ये ढक्कन को थोड़ा धो लेती हूँ, हल्दी लग गया है। तो उसके बाद ना दाल को थोड़ा सा खरा खरा था तो मैंने दाल घोटनी से दाल घोटने के लिए रख दिए हैं, जिसे दाल अच्छे से बारीक हो गया है। थोड़ा सा पानी कम लग रहा है तो इसमें मैं पानी डाल देती हूँ, क्योंकि दाल हल्की गाढ़ी सी हो गई है, तो इसलिए मैं थोड़ा पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। आप सब लोग चाहो तो बना सकते हो, मैं बिल्कुल सामान नॉर्मल तरीके से आप लोग को बता दे रही हूँ कि कैसे कैसे बनाया जाता है। तो इसमें दाल पिठी, अब जितना दाल पिठी जो हमने पिठी जो हमने बनाया था आटे का वो डाल देंगे। और पानी हमने थोड़ा सा ज़्यादा, एक गिलास पानी हमने अभी रख दिया है, क्योंकि जब हमने आटा वाला पिठी डाला तो वो भी पानी जो है वो एब्जॉर्ब कर लेगा, इसलिए दाल जो है वो गाढ़ी ना हो जाए, इसके लिए हमने पानी उसमें और ऐड किया है। अब इसका ढक्कन लगाकर एक सीटी आने तक हम इसको पका लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने ना, मैं अभी नहा ली हूँ, क्योंकि <clears throat> नहान मैं नहाई नहीं थी सुबह में, काम बहुत ज़्यादा था इसलिए नहाई नहीं। तो नहाने के बाद इसको मैंने छौंका लगाया है लहसुन, जीरा और मिर्च से। छौंका लगा देने से ना ये थोड़ा सा इसमें स्वाद और बढ़ जाता है। बहुत लोग तो प्याज टमाटर के साथ भी लगाते हैं। ये देख सकते हैं बनने के बाद ये कैसा दिख रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है खाने में भी। सिंपल हल्की भूख जब हो आपको तो आप इसको आराम से बना के खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है खाने में। Thank you. जो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो ब्लॉग में।